गणेश पुरणं उपासनाखंड अष्टमोध्याय भृगर हुँकारेन नानाशंकानाम निवारणं भृगुरुवाच इतीते नाधितंबाक्यम मुहरुग्लानिम् प्रकुर्वतह करुणायुतमाकर्ण्यम् नाध्भिन्नम् खुरुदयम् तव व्रजात्सारतरंकिम्नम् ब्रख्मनात्ययी निर्मितं हिम्सनात् बहोजन्तोनाम मनुष्यानाम सहस्रशह अतेनिष्टूरतांप्राप्तं कृतग्नस्येव मानसं अवोच्यस्त्वं ततस्तंतु कृतंत इवनिष्टूरह जोरवाच किम्ते वक्यचयर्विप्रह वृत्तामयी नियोजत्यये अश्रोच रित पांडित्यम् नियुप्जे कुम्भे यताजलम् ग्वेयम्ममा मतिर्मूढ कौपदेशस्तवाप्ययम् तत्वचिंतेव मधुपे संप्रतं मेन रोचते अर्था सक्तय नक्वापे पित्रवंधो विचारना यताकामात्तुरस्यापे नभीत्तिर्ख्रश्च विद्यते शुद्धिककके द्योतकारे सत्यम् धैर्यम् नपुम् सक्के कामशांती स्त्रियम् सर्पे क्षमाद्रिष्ट्वा त्वयानुकिम् अंतिकेत्वं निस्रुष्टोसे व्यापार रही थस्यमें विधात्र दैवयोगेन नत्वा मुंचामे करहिचे भ्रुगुरुवाज इत्युक्त्वा शितिम् खड्गं खस्त आदाय दक्षिनें चकरताथ शिरस्तस्य बिडाल इवे मौशकं एवं ते भख्म हत्यानाम संक्याम कर्थुम्न शक्यतें स्त्रीबाल वृद्ध जन्तुनाम हत्यानाम च विशेशतां संक्याता परपापानाम विभागी जायते यतां ततबहो तिथेकाले गतेकामंदते जरा अगता कफोग्लानिये स्वेदेहो हिक्काथ वेपतुहु अभूत तंद्री चो पविष्टे प्रसुप्ते नच साभवत। अनादरंच चक्रस्ते उत्रादास्योथ सेवकाह। सुख्रुदस्च सुताश्चापिन अप्तारोथापी मित्रकाह। एक एवा भवत्तत्र दृष्ट आप्तो रहस्यक्रत। अनीवार्य गत्तिर विप्रह सच्चापि प्रेशीतस्त्वया। आकार इत्तुम् सर्वाम्स्तान् वुणीन्कानन वासिनह। तेचापि त्वत्भयादेव द्विजवाक्यात्समागताह। अब्रवीस्तान्न मस्कृत्यम्त्तो दानानी गृष्यतां। ते ब्रुवन्नच गृष्णिमो दानानी पती तस्यते। यजनाध्या पनाध्योनात् संबंधात् भाशनादपें। परंसंचरते पापं सहयानासनाशनात। इतीते भाशनास्त्वाम् गत्वच निजमाश्रमं। सस्नु सचैल सर्वेपे पवमानेस्ततो जपन। ततोनु तापो मनसे जात्तक्कामंदते ब्रुषं। आमयात् स्वजनै स्त्यागात् ब्रह्मनै परिवर्जनात् जेर्णदेवालयोध्धारे भवत्ते मत्ते रूरजीतं। धनम् स्वंभिपोलं विक्ष्य कुप्यरत्तादी सम्युतं। ततनादी परामूर्तेर गनेशस्य वनेशुभं। जेर्णदेवालयोध्षुद्रे स्तिताते कथीताद्विजै। ततती विस्त्रोतं दिर्गं। चतु स्तोरण सम्युतं। चतु द्वारं सुरुचिरं। चतु शिक्षर शोभितं। नानास्तं भभितं। नाना वेधिभी परीवारितं। मुक्त प्रवालरत्नाध्ये रचीतं। रुचिरांगनं। नानापुष्प द्रुमयुतं। नानाफल द्रुमईश्चितं। चतु दिक्षु चारुवारिं। अयवाप्पी वीराजितं। प्रासादं। निर्मीत वतस्त द्रव्यं तेव्यं गतं। केंचित्स्त्रियाच पुत्रेश्च सुहृत्भेर्वंदु भेरहृतं। ततो नाति चिरेकाले पंचत्वम्च गतो भवान। याम्यदूतै कशागातैर बद्ध संताडीतो भृषं। कंटकैर विद्ध सर्वांगह शिलायाँ पोत्ती तोपीच। मज्जीतो नरके घोरे पुय शोनित कर्दमें। एवाम्नीत तस्तो तैर्दोतै श्चित्रगुप्त यमांतिकें। यमेन प्रश्टक्किम्पुन्यं उत्भोक्ष्यसी पातकं। त्वमवोच्च पुन्यमःं पूर्वं मुक्ष्यामी सूर्यजं। तत सौराष्ट्र देशेत्वं राजत्वेन वेनिर्मितह। इतीते कथीतं पूर्व जन्मपप करमया। शरनागत कारुण्यात तपोबल समाश्रयात। कांत प्रासाद करनात सौमकांतो भवों रुपह। कांत यकांत तरया बासी कांत्या शशीयत। सूत वाज भुगोनाभीहितं शृत्व सौमकांतों रुपाधमह। तद्वाक्य संशयापन्न आसीदश्मेवनिश्क्रियह। वेदशास्त्रार्त विदुष। भुथ्भावे भवद्विदह। तपस्विना भुगोर्वाक्य यतस संशयं ददो। निरगंक्षनमात्रेन तस्यांगात्पक्षिनोब्रुषं। नाना वरना कृतिधरा भवक्षर डुपतिम्तद। उडियोड्डिये चंचोग्रैर ददम्षर डुपशुंद्रुडई उत्कृत्योत्कृत्यमामसाने निजक्षुस्ते मोनी सन्निधो। ततोदी दुक्किततनुहो शरणंपुनरागतः अवदत्दीनयवाच ब्रुगम्यानत्पोनिधिम् राजोवाच त्वद्वने जाति वैरानां परस्पर भयमनहें त्वत्समक्षं कतमिमें मृतंम्मामारयंतिच त्वत्पाद प्रवर्नंदीनं सकुष्टंशर नागतं। इदने मोचयमुने सर्वसत्वाभयंकर सोतवाच इतुक्त पुनरप्याह प्रुगुस्तम दीनवत्सलह मद्वाक्य सम्षयादित्तम अनोभूत्तम रुपत्ययाह प्रतीकारं वदिश्यामी स्वस्तोभवेक्षनं रुप्याह मम्हुंकारमात्रेन गमिश्यंति द्विजाहिमें सोताच इतुक्त पुनरप्याह प्रुगोवेक्षनं रुपत्यमात्य प्रत्तम इती श्री गणेशपुराणे उपासना खंडे नाना पक्षी निवारणं नामाश्टमो ध्यायह